Hello friends, homemade crafting में आपका स्वागत है। आज देखिए मैं ये पोंचो बनाकर लाई हूँ और ये पोंचो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। इस तरह से मैंने ये डिज़ाइन डाला है, देखिए इसका डिज़ाइन है इस तरह से और इस तरह से इसका ये बॉर्डर आया है बनकर। इस तरह से इसका मैंने ये बॉर्डर बनाया है और ये बनाया है मैंने एट इयर्स से लेकर टेन इयर्स बेबी गर्ल्स के लिए। हाई नेक पोंचो बनाया है मैंने, इसका नेक बड़ा बनाया है। अब देखिए मैं आपको इसकी लंबाई बता देती हूँ कि कितनी है। देखिए पहले मैं नेक की लंबाई बता देती हूँ। नेक की लेंथ है सिक्सटीन सेंटीमीटर, सोलह सेंटीमीटर और यहाँ से ऊपर से नीचे तक इसकी लेंथ है फोर्टी नाइन सेंटीमीटर। देखिए फोर्टी नाइन सेंटीमीटर इसकी ये लंबाई है, ये इसका मेजरमेंट है। और देखिए इसके लिए मैंने ये वूल ओसवाल की ली है, दो सौ ग्राम तो ली है मैंने ग्रे कलर और डेढ़ सौ ग्राम ली है पिंक कलर। और इसके लिए मैंने ये थ्री पॉइंट फाइव मिलीमीटर का crochet हुक लिया है, सिक्स नंबर का। देखिए पोंचो को मैं बुनती हूँ। आप मेरे को कमेंट में लिखिए कि ये पोंचो आपको कैसा लगा। देखिए ये मेरे को तो बहुत ही सुंदर पोंचो लग रहा है। देखिए इस तरह से इसका ये नेक आएगा। देखिए पोंचो को अब मैं बुनती हूँ। पोंचो को बुनना है, इस तरह से मैं नोट बांधूंगी। देखिए ये मैंने नोट बांध ली है। अब नोट बांधने के बाद इसमें मैं हंड्रेड चेन डालूंगी, सौ चेन डालनी है। तो इस तरह से मैं चेन को डालूंगी। देखिए इस तरह से चेन डालनी है, पूरी चेन इसी तरह से डालनी है। देखिए इस तरह से मैंने ये चेन डाल दी है, सौ चेन डाली है, हंड्रेड इस तरह से आई है ये चेन बनकर। देखिए इस तरह से ये चेन बनकर आई है, इस तरह से ये चेन बनकर आई है। अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी, चेन को ज्वाइन करना है। तो देखिए मैं ज्वाइन कर देती हूँ चेन को, यहाँ पर ज्वाइन करना है।
इस तरह से चेन को मैंने जोड़ दिया है, ज्वाइन कर दिया है। इस तरह से ये चेन आ गई है। देखिए अब देखिए मैं इसकी आगे की रो बनाती हूँ। नेक्स्ट रो बनानी है तो इसमें मैं हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी पूरी चेन में। हाफ डबल क्रोशिया डालना है तो इस तरह से मैं हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी। वन टू टू चेन और half double crochet. Next chain में डालना है हाफ डबल क्रोशिया इस तरह से। फिर नेक्स्ट चेन में भी डालना है हाफ डबल क्रोशिया, आगे वाली चेन में भी डालना है half double crochet. Half double crochet ही डालने हैं पूरी चेन में। देखिए पूरी चेन में मैंने ये हाफ डबल क्रोशिया डाल दिए हैं, हाफ डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। देखिए यहाँ पर मैंने ज्वाइन कर दिया है। इस तरह से ये गला बनकर आ गया है पोंचो का। देखिए इस तरह से ये गला बनकर आ गया है पोंचो का और पूरे गले में मैंने ये हाफ डबल क्रोशिया डाले हैं। अब देखिए मैं इसको टू पार्ट में डिवाइड करूँगी। फिफ्टी हाफ डबल क्रोशिया इधर रखने हैं, फिफ्टी हाफ डबल क्रोशिया इधर रखने हैं। तो देखिए मैं मार्क लगाती हूँ, मार्क लगाना है। एक मार्क मैं यहाँ पर लगाऊंगी, यहाँ पर इस तरह से ये मैंने मार्क लगा दिया है। अब देखिए मैं फिफ्टी काउंट करूँगी, पचास, फिर मैं मार्क लगाऊंगी। तो काउंट करती हूँ मैं। देखिए एक मार्क मैं यहाँ पर लगाऊंगी। देखिए इस तरह से मैंने ये दोनों मार्क लगा दिए हैं। फिफ्टी इधर हो गए हैं, फिफ्टी इधर हो गए हैं। देखिए मार्क लगा दिए हैं काउंट करने के बाद। अब देखिए मैं इसमें डिज़ाइन डालती हूँ। डिज़ाइन मैं पिंक कलर से डालूंगी। देखिए अब मैं इसमें फाइव चेन डालूंगी, वन टू थ्री फोर और एक ये फाइव। ये मैंने फाइव चेन डाल दी है। अब इसी में ही मैं डबल क्रोशिया डालूंगी, यहीं पे डालना है डबल क्रोशिया। देखिए मैंने डबल क्रोशिया डाल दी है। इस तरह से मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है।
बी स्टिच को डाल दिया है। अब वन टू, ये मैंने टू चेन डाल दी है। अब टू चेन डालने के बाद नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया लेना है इस तरह से। ये मैंने सिंगल क्रोशिया डाल दी है नेक्स्ट चेन में। अब वन टू टू चेन लेना है और नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है और नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। ये मैंने बी स्टिच डाल दिया है। देखिए बी स्टिच डाल दिया है। वन टू टू चेन लेना है और नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है और नेक्स्ट चेन में डालना है सिंगल क्रोशिया। सिंगल क्रोशिया ये मैंने डाल दी है। वन टू टू चेन लेना है, वन और एक ये टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। देखिए इस तरह से मैं ये डिज़ाइन डाल रही हूँ। ये मैंने बी स्टिच डाल दिया है। B stitch, single crochet, B stitch. अब देखिए मैं डालूंगी single crochet. One two two chain लेना है, नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है और नेक्स्ट चेन में डालना है सिंगल क्रोशिया इस तरह से। ये मैंने सिंगल क्रोशिया डाल दी है। वन टू टू चेन लेना है और नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। इस तरह से मैं ये डिज़ाइन डाल रही हूँ, बी स्टिच और सिंगल क्रोशिया। इस तरह से मैं यहाँ तक कंप्लीट करूँगी, फिर मैं यहाँ पर बताऊँगी। यहाँ तक बुनना है, यहाँ तक मैं बुनूँगी। वन और एक ये टू टू चेन लेना है और नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया डालना है इस तरह से। फिर वन टू टू चेन लेना है और नेक्स्ट चेन में डालना है यहाँ पर बी स्टिच। देखिए जहाँ पर मैंने ये मार्क लगाया है वहाँ पर मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। इस तरह से बी स्टिच डाल दिया है। वन टू टू चेन लेना है और यहाँ पर नेक्स्ट चेन में डालना है सिंगल क्रोशिया।
इस तरह से मैंने ये सिंगल क्रोशिया डाल दी है। देखिए ये बी स्टिच मैंने ये यहाँ पर डाला है जहाँ पर मैंने ये मार्क लगाया है, यहाँ पर बनाया है। एक ये फ्रंट में आएगा बी स्टिच और एक ये बैक में आएगा। फ्रंट और बैक में आएंगे ये बी स्टिच। इस तरह से डाले हैं मैंने ये B stitch. One two two chain लेना है और नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। बी स्टिच मैंने ये डाल दिया है। वन टू टू चेन लेना है और नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है single crochet. One two two chain लेना है, नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। देखिए इसी तरह से बी स्टिच और सिंगल क्रोशिया डालते हुए रो को कंप्लीट करना है। इसी तरह से मैं कंप्लीट करूंगी बी स्टिच डालते हुए। वन टू टू चेन लेना है, नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है सिंगल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैंने ये सिंगल क्रोशिया डाल दी है। वन टू टू चेन लेना है और यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से ज्वाइन करना है, स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दिया है और ये रो इस तरह से बनकर आ गई है। देखिए इस तरह से ये रो बनकर आ गई है। देखिए इस तरह से मैंने ये पूरी रो में बी स्टिच डाल दिए हैं। टोटल इसमें अट्ठारह बी स्टिच हैं, आठ इधर हैं, आठ इधर हैं और वन इधर है और ये वन इधर है, तो टोटल ये अट्ठारह बी स्टिच हो गए हैं। अब देखिए मैं इसकी आगे की रो बनाती हूँ, आगे की रो बनानी है। देखिए अब मैं इसमें डिज़ाइन डालती हूँ बी स्टिच में। One two three, three chain और डबल क्रोशिया। देखिए डबल क्रोशिया मैं हाफ बुनूंगी, पूरा नहीं बुनना है डबल क्रोशिया को। फिर से डबल क्रोशिया लेना है और इसको भी मैं हाफ बुनूंगी। ये हो गए हैं थ्री, वन टू थ्री और एक साथ इनको फिर बुनना है। देखिए इस तरह से मैंने ये पफ स्टिच डाल दिया है, वन और एक ये टू, टू चेन। फिर से मैं डबल क्रोशिया बुनूंगी और इसको भी मैं हाफ बुनूंगी। देखिए इसको भी मैंने हाफ बुना, फिर दूसरी डबल क्रोशिया लिया, इसको भी हाफ बुना, फिर तीसरी डबल क्रोशिया लिया, इसको भी मैंने हाफ बुना। तीन बार मैंने डबल क्रोशिया को हाफ हाफ बुना, फिर इनको एक साथ बुन देना इस तरह से। देखिए और फिर वन टू टू चेन।
फिर से डबल क्रोशिया लेना है और हाफ बुनना है। वन डबल क्रोशिया हाफ, फिर से हाफ बुनना है डबल क्रोशिया को और फिर से हाफ बुनना है डबल क्रोशिया को। तीन बार मैंने ये डबल क्रोशिया को हाफ बुना है। ये हो गए हैं वन टू थ्री फोर और एक साथ फिर इनको बुन देना है। वन और एक ये टू, टू चेन। ठीक है, इस तरह से ये पफ स्टिच आ रहे हैं। देखिए डिज़ाइन ये डल रहा है, पफ स्टिच डिज़ाइन डाला है मैंने ये। फिर इसी तरह से मैं दूसरे भी स्टिच में भी बुनूंगी। One half double crochet, two half double crochet, three half double crochet. तीन बार मैंने हाफ डबल क्रोशिया बुना, ये हो गए हैं फोर। अब एक साथ इनको बुन देना है इस तरह से। फिर वन टू, टू चेन और फिर से तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बुनना है। One one half double crochet, two half double crochet, three half double crochet. ये हो गए हैं फोर और एक साथ बुनना है इनको इस तरह से। फिर वन टू, टू चेन, फिर से तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बुनना है। One half double crochet, two half double crochet, three half double crochet. देखिए ये हो गए हैं फोर और एक साथ इनको बुन देना है, टू चेन। पफ स्टिच मैंने ये डाल दिए हैं, इस तरह से ये आ रहे हैं we stitch के अंदर। फिर नेक्स्ट भी स्टिच के अंदर भी मैं इसी तरह से पफ स्टिच डालूंगी और पूरी रो इसी तरह से कंप्लीट करनी है पफ स्टिच डालते हुए। One half double crochet, two half double crochet और ये थ्री हाफ डबल क्रोशिया। फिर इनको चारों को एक साथ बुन देना है इस तरह से। One two, two chain. अब देखिए ये रो मैंने कंप्लीट कर दी है। अब यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से ज्वाइन मैंने कर दिया है और स्लिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ा दिया है और इस तरह से ये रो बनकर आ गई है। इस तरह से पूरी रो बनकर आ गई है। पूरी रो में मैंने ये पफ स्टिच ही डाले हैं वे स्टिच में। देखिए इस तरह से ये पोंचो बन रहा है। अब देखिए मैं इसमें ग्रे कलर लगाती हूँ, आगे की रो बनाती हूँ। ग्रे कलर से अब मैं बनाऊंगी।
देखिए अब मैं फाइव चेन डालूंगी, वन टू थ्री फोर और एक ये फाइव। ये मैंने फाइव चेन डाल दी है। अब इसी में मैं डबल क्रोशिया डालूंगी। डबल क्रोशिया को डालना है। देखिए इस तरह से मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। यहाँ पर मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। देखिए वन टू टू चेन लेना है और यहाँ पर भी मैं बी स्टिच डालूंगी। कोने पर मैंने ये टू बी स्टिच डाल दिए हैं। देखिए यहाँ पर मैंने बी स्टिच डाल दिए हैं। देखिए अब वन चेन लेना है और डबल क्रोशिया डालना है। देखिए डबल क्रोशिया, वन चेन और डबल क्रोशिया। देखिए one chain double crochet, one chain और डबल क्रोशिया, वन चेन और वन डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैंने one chain one double crochet डाल दिए हैं। अब देखिए ये पोंचो की फ्रंट साइड आ गई है। अब यहाँ पर मैं बी स्टिच डालूंगी। यहाँ पर बी स्टिच डालने हैं तो इस तरह से डालने हैं बी स्टिच, वन चेन और B stitch, two chain double crochet. देखिए इस तरह से मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। अब वन टू टू चेन, अब यहाँ पर भी मैं बी स्टिच डालूंगी। इस तरह से मैंने ये टू बी स्टिच डाल दिए हैं। देखिए वन चेन और डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैंने ये फ्रंट साइड भी टू बी स्टिच डाल दिए हैं। ये फ्रंट साइड आगा पोंचो की, तो इसमें मैंने टू बी स्टिच डाल दिए हैं और बैक साइड भी मैंने ये टू बी स्टिच डाले हैं। और जगह मैंने ये यहाँ पर one double crochet one chain डाले हैं। कॉर्नर पर ही मैंने ये डाले हैं, कॉर्नर पर ही मैंने ये बी स्टिच डाले हैं। वन चेन डबल क्रोशिया डालना है, one chain one double crochet, one chain one double crochet, one chain. अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। ये रो मैंने कंप्लीट कर दी है, यहाँ पर इस तरह से ज्वाइन कर दिया है मैंने। देखिए और ये रो इस तरह से आ गई है बनकर।
वन चेन डबल क्रोशिया डाले हैं मैंने ये देखिए, और यहाँ पर डाले हैं ये टू बी स्टिच फ्रंट में और टू बी स्टिच बैक में। पोंचो यहीं से ही आगे को बढ़ेगा, यहाँ से पोंचो आगे को बढ़ेगा। इस तरह से ये आ गई है रो बनकर। अब देखिए मैं इसकी आगे की रो बनाती हूँ। आगे की रो बनानी है, आगे की रो बनानी है। One two three, three chain और डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैंने डबल क्रोशिया डाल दिया है और यहाँ पर भी मैं डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए इस तरह से मैंने ये डबल क्रोशिया डाल दिए हैं, थ्री डबल क्रोशिया। अब देखिए ये टू की चेन है, यहाँ पर मैं फोर डबल क्रोशिया डालूंगी। One double crochet, two double crochet, two chain और टू डबल क्रोशिया, टोटल हो जाएंगे ये यहाँ पर फोर डबल क्रोशिया। देखिए मैंने ये फोर डबल क्रोशिया डाल दिए हैं, फोर डबल क्रोशिया। अब यहाँ पर मैं वन डबल क्रोशिया डालूंगी, फिर स्टिच में भी वन डबल क्रोशिया डालूंगी और फिर यहाँ भी मैं डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए इस तरह से मैंने ये डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। यहाँ से यहाँ तक मैंने ये टेन डबल क्रोशिया डाले हैं, ten double crochet, five double crochet इधर है और फाइव डबल क्रोशिया ये इधर है। टोटल ये टेन डबल क्रोशिया डाले हैं मैंने, इतने में टेन डबल क्रोशिया डाले हैं। अब आगे भी मैं इसी तरह से डबल क्रोशिया डालूंगी। डबल क्रोशिया डालना है, इसी तरह से डालना है। देखिए इसी तरह से मैं डबल क्रोशिया बुनूंगी। देखिए अब देखिए ये टू बी स्टिच आ गए हैं। अब यहाँ पर भी मैं टेन डबल क्रोशिया डालूंगी, इतने में मैं टेन डबल क्रोशिया डालूंगी। तो इस तरह से डालना है। वन डबल क्रोशिया यहाँ से डालती हूँ मैं, वन, ये हो गए टू और ये थ्री, ये मैंने थ्री डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब यहाँ पर भी मैं डालूंगी four double crochet, two double crochet, two chain, two double crochet. देखिए ये मैंने फोर डबल क्रोशिया डाल दिए हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर भी डालना है डबल क्रोशिया।
देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने ये टेन डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। फाइव डबल क्रोशिया इधर है और फाइव इधर है। टोटल ये टेन डबल क्रोशिया यहाँ भी डाल दिए हैं और यहाँ पर भी मैंने ये टेन डबल क्रोशिया डाले थे यहाँ से यहाँ तक, इस तरह से। देखिए इंक्रीज कर दिया है डबल क्रोशिया को यहाँ पर। यहीं से ही पोंचो आगे को बढ़ता है। डबल क्रोशिया यहीं पर इंक्रीज होंगे, यहीं से इंक्रीज होते हुए बुने जाएंगे। डबल क्रोशिया ही डाले हैं मैंने इसमें, पूरे में डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से ज्वाइन कर दिया है। स्लिप स्टिच लेते हुए आगे बढ़ाना इस तरह से, इस तरह से आगे को बढ़ा दिया है और रो बनकर आ गई है इस तरह से। देखिए इस तरह से डबल क्रोशिया आए हैं। अब देखिए मैं आगे की रो बताती हूँ किस तरह से बुनना है आगे को। देखिए डिज़ाइन डालना है, डिज़ाइन यही रिपीट होगा अब जो मैंने ये बनाया है। देखिए बी स्टिच डालेंगे पहले तो, फिर हम ये पफ स्टिच डालेंगे। तो बी स्टिच को डालना है, रिपीट करना है इसी तरह से। तो देखिए मैं बताती हूँ किस तरह से फिर से बी स्टिच को डालना है। One two three four five, five chain और डबल क्रोशिया, इसमें ही डालना है डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। देखिए बी स्टिच मैंने ये डाल दिया है। वन टू टू चेन। अब यहाँ पर मैं सिंगल क्रोशिया लूँगी नेक्स्ट चेन में, इस तरह से सिंगल क्रोशिया डाल दी है। वन टू टू चेन लेना है, नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। इसी तरह से ये डिज़ाइन देखिए रिपीट हो रहा है फिर इस तरह से one two one two two chain, नीचे से वन टू टू चेन को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया डालना है, टू चेन, नीचे से टू चेन स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच।
इसी तरह से मैं ये डिज़ाइन डालते हुए रो को कंप्लीट करूँगी। इसी तरह से बी स्टिच डालना है, कंप्लीट करना है। यहाँ पर मैं वन टू टू चेन को स्किप करना है। नेक्स्ट चेन में यहाँ पर मैं सिंगल क्रोशिया डालूंगी इस तरह से। ये मैंने सिंगल क्रोशिया डाल दी है। वन टू टू चेन लेना है। अब यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से ये रो मैंने कंप्लीट कर दी है। देखिए बी स्टिच ही डाले हैं पूरी रो में। देखिए पूरी रो में मैंने ये बी स्टिच डाले हैं, फ्रंट से भी और बैक से भी। इसी तरह से मैंने बी स्टिच डाले हैं। ये डिज़ाइन रिपीट हो रहा है। अब देखिए मैं इसमें पफ स्टिच डालती हूँ। One two three, three chain और डबल क्रोशिया। इसको मैंने हाफ बुना, एक और ली डबल क्रोशिया, इसको भी मैंने हाफ बुना। ये हो गए थ्री और एक साथ बुन दिया। देखिए इस तरह से मैंने ये पफ स्टिच डाल दिया है। वन टू टू चेन और इसी तरह से फिर मैं तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बुनूंगी, टू और एक ये थ्री। तीन बार मैंने ये हाफ डबल क्रोशिया को बुन दिया है। फिर एक साथ बुनना है इस तरह से। वन टू टू चेन, फिर से मैं तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बुनूंगी। One half double crochet, two half double crochet और ये थ्री हाफ डबल क्रोशिया। देखिए ये हो गए फोर और एक साथ बुन दिया। फिर वन टू टू चेन। देखिए इस तरह से मैंने ये पफ स्टिच डाल दिया है। देखिए जैसे मैंने ये डाला है वैसे मैंने ये डाल दिया है पफ स्टिच। देखिए इस तरह से बनकर आया है। इसी तरह से सारे बी स्टिच में मैं पफ स्टिच डालूंगी, टू चेन और फिर से इसी तरह से पफ स्टिच को डालना है। वन टू थ्री, फिर एक साथ बुनना है इनको, टू चेन, फिर से तीन बार बुनना है डबल क्रोशिया को, हाफ डबल क्रोशिया को, one half double crochet, two half double crochet, three half double crochet, एक साथ बुनना है इस तरह से। Two chain, one half double crochet, two half double crochet, three half double crochet, ये हो गए फोर, एक साथ बुनना है, टू चेन। देखिए इसी तरह से मैं रो को कंप्लीट करूँगी बी स्टिच के अंदर पफ स्टिच डालते हुए।
वन और एक ये टू, टू चेन। अब देखिए मैं यहाँ पर स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूँगी। ये रो मैंने कंप्लीट कर दी है। इस तरह से ये मैंने स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दिया है, स्लिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ा दिया है। देखिए इस तरह से मैंने ये पफ स्टिच डाले हैं पूरी रो में। इस तरह से आए हैं ये पफ स्टिच। देखिए इस तरह से मैंने ये बना दिए हैं। अब देखिए मैं इसमें ग्रे कलर लगाती हूँ, ग्रे कलर से बुनूंगी अब मैं। वन टू थ्री फोर और एक ही फाइव, फाइव चेन और डबल क्रोशिया। ये इस तरह से मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। अब वन टू टू चेन और फिर दूसरा बी स्टिच भी डालना है इसी तरह से। देखिए इस तरह से मैंने ये टू बी स्टिच डाल दिए हैं। देखिए टू बी स्टिच मैंने ये डाल दिए हैं, यहाँ पर भी डाले थे। अब वन चेन और डबल क्रोशिया, वन चेन और डबल क्रोशिया डालना है पूरी रो में। One chain one double crochet, one chain one double crochet, one chain. अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। ये रो भी मैंने कंप्लीट कर दी है। देखिए इस तरह से वन चेन और वन डबल क्रोशिया डाले हैं पूरी रो में। और देखिए यहाँ पर मैंने ये बी स्टिच डाले हैं कोने पर। इस तरह से ये रो बनकर आ गई है। डबल क्रोशिया डालना है अब इसमें। तो देखिए अब मैं डबल क्रोशिया डालती हूँ, थ्री चेन और डबल क्रोशिया। देखिए ये मैंने थ्री डबल क्रोशिया डाल दिए हैं बी स्टिच में। अब यहाँ पर डालूंगी मैं four double crochet, two double crochet. यहाँ पर मैंने ये फोर डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब यहाँ पर डालूंगी मैं डबल क्रोशिया। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने ये टेन डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। देखिए टेन डबल क्रोशिया डाल दिए, फाइव इधर है, फाइव इधर है। आगे भी इसी तरह से ये डालने हैं डबल क्रोशिया।
रो को कंप्लीट करूँगी मैं इसी तरह से, रो को कंप्लीट करना है। पूरे में मैंने ये डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूँगी। इस तरह से ज्वाइन कर दिया है और ये रो इस तरह से बनकर आ गई है। डबल क्रोशिया डाले हैं पूरी रो में मैंने, ये देखिए पूरी रो में डबल क्रोशिया डाले हैं। इसी तरह से डिज़ाइन को डालते हुए और डबल क्रोशिया डालते हुए मैं पोंचो को आगे को बढ़ाऊंगी। इसी तरह से आगे को बढ़ाना है।
देखिए इस तरह से मैंने ऊपर से नीचे तक ये पोंचो इतना बड़ा बना लिया है। देखिए इस तरह से ये डिज़ाइन आया है और ये डिज़ाइन देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। देखिए ग्रे कलर और मैंने ये पिंक कलर से बनाया है। अब देखिए मैं इसका नीचे से बॉर्डर बना देती हूँ। नीचे से बॉर्डर बनाना है। देखिए इस तरह से मैं बॉर्डर बनाऊंगी। One two three four five, five chain और डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैंने ये डबल क्रोशिया डाल दी है, बी स्टिच डाल दिया है। वन टू टू चेन। अभी यहाँ पर मैं सिंगल क्रोशिया डालूंगी इस तरह से। फिर one two two chain, one two two chain को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच इस तरह से, टू चेन डबल क्रोशिया। ये मैंने बी स्टिच डाल दिया है। One two two chain, one two two chain को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है सिंगल क्रोशिया। फिर one two two chain, one two two chain को स्किप करना है, नेक्स्ट चेन में डालना है बी स्टिच। देखिए देखिए इस तरह से मैंने ये बी स्टिच डाल दिया है। वन टू टू चेन और यहाँ पर डालना है सिंगल क्रोशिया। ये मैंने सिंगल क्रोशिया डाल दी है। वन टू टू चेन। अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से मैंने ज्वाइन कर दिया है और देखिए इस तरह से ये रो बनकर आ गई है। देखिए ज्वाइन करने के बाद
देखिए अब मैं इसकी आगे की रो बनाती हूँ। ग्रे कलर लगाना है, ये वाला कलर। तो इस तरह से मैं इस तरह से बुनना है। देखिए वन टू थ्री फोर, ये मैंने फोर चेन डाल दी है बी स्टिच में। अब देखिए धागे को दो बार लपेटना है क्रोशिया पर इस तरह से और दो बार ही बुनना है। वन और एक ये टू। देखिए दो बार मैंने ये क्रोशिया को बुन दिया है। फिर से दो बार लपेटना है धागे को और दो बार ही बुनना है।
वन और एक ये टू। देखिए ये हो गए हैं थ्री। फिर एक साथ इनको बुन देना है। देखिए ये लीफ मैंने ये बना दी है। अब इसमें मैं सेवन चेन डालूंगी, one two three four five six और ये सेवन। ये मैंने सेवन चेन डाल दी है और फिर से धागे को दो बार लपेटना है crochet पर और बुनना है दो बार, वन और एक ये टू। देखिए फिर से दो बार लपेटना है और बुनना है, वन टू, दो बार लपेटना है, टू बार, वन और एक ये टू। देखिए ये हो गए हैं four, one two three four और एक साथ बुनना है इस तरह से वन चेन। देखिए ये मैंने लीफ डाल दी है पत्ती, मैंने वन चेन ले ली है। अब देखिए आगे भी मैं इसी तरह से बुनूंगी बी स्टिच में, नेक्स्ट बी स्टिच में भी इसी तरह से लीफ को बुनना है, वन और एक ये टू। देखिए फिर से टू बार लपेटना है crochet पर धागे को और बुनना है, वन और एक ये टू। फिर से लपेटना है धागे को और बुनना है, वन और एक ये टू। ये हो गए हैं वन टू थ्री फोर और एक साथ बुन देना है। देखिए और अब सेवन चेन डालना है, one two three four five six और ये सेवन। देखिए सेवन चेन डाल दी है और फिर से मैं डबल crochet डालूंगी, वन और एक ये टू। फिर से दो बार लपेटना है धागे को और बुनना है, वन और एक ये टू। धागे को लपेटना है और बुनना है। देखिए ये हो गए फोर। अब एक साथ बुन देना है, वन चेन। देखिए इस तरह से लीफ को डालते हुए रो को कंप्लीट करना है। इसी तरह से लीफ को मैं डालूंगी, फिर आगे वाले भी स्टिच में भी मैं इसी तरह से डालूंगी। दो बार लपेटना है धागे को और दो बार ही बुनना है इस तरह से। दो बार लपेटना है धागे को और दो बार बुनना है इस तरह से।
ये आ गया फोर, फिर एक साथ बुन देना इनको। One two three four five six और ये सेवन, सेवन चेन। फिर से इसी तरह से दो बार धागे को लपेटना है और बुनना है, बुनना है इसी तरह से। ये हो गए फोर, एक साथ बुन देना है, वन चेन। देखिए इस तरह से लीफ आ गई है। अब देखिए यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी, यहाँ पर ज्वाइन करना है। इस तरह से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया है और स्लिप स्टिच लेते हुए धागे को मैं यहाँ पर कट कर देती हूँ। धागे को कट कर देना है यहीं पर। देखिए इस तरह से ही नीचे का बॉर्डर आया है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। देखिए फ्लावर लीफ बनाई है मैंने, अभी इसमें फ्लावर बनाने हैं। देखिए इस तरह से ये आई है बनकर। देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है ये पोंचो। तो देखिए अब मैं इसकी लास्ट रो बनाती हूँ। देखिए अब मैं बॉर्डर को बनाती हूँ, लास्ट रो बनानी है। इस तरह से बनाऊंगी मैं पिंक कलर से। वन टू थ्री और एक ये फोर, ये मैंने फोर चेन डाल दी है। अब दो बार धागे को लपेटना है crochet पर और बुनना है दो बार, वन और एक ये टू, फिर एक साथ बुन देना है दोनों को। देखिए इस तरह से मैं ये फ्लावर बना रही हूँ। फिर one two three, three chain और यहाँ पर सिंगल crochet लेते हुए बुनना है इस तरह से। देखिए फिर से दो बार लेना है crochet पर धागे को और बुनना है दो बार, वन और एक ये टू, फिर से लेना है और बुनना है दो बार। देखिए ये हो गए हैं थ्री और एक साथ बुन देना है इसको, one two three, three chain. अभी यहाँ पर सिंगल crochet लेते हुए बुनना है। देखिए फिर से दो बार लेना है और बुनना है।
दो बार लेना है धागे को, दो बार बुनना है इस तरह से। ये हो गए हैं थ्री और एक साथ इनको बुन देना है। फिर one two three, three chain, यहाँ पर सिंगल crochet लेते हुए बुनना है। देखिए फिर से दो बार लेना है धागे को और बुनना है, दो बार लेना है धागे को और बुनना है डबल crochet. देखिए ये हो गए हैं थ्री और एक साथ बुन देना है। फिर one two three, three chain और यहाँ पर सिंगल crochet लेना है। देखिए इस तरह से, इस तरह से मैंने ये फ्लावर बना दिया है। वन चेन लेना है और यहाँ पर मैं सिंगल crochet डालूंगी, टू चेन और सिंगल crochet इस तरह से। देखिए फिर वन टू, टू चेन, फिर से मैं फ्लावर डालूंगी। यहाँ पर फ्लावर डालना है। देखिए दो बार धागे को लपेटना है crochet पर और बुनना है दो बार, वन और एक ये टू। दो बार धागे को लेना है और दो बार ही बुनना है इस तरह से। ये हो गए थ्री और एक साथ बुन देना है। फिर one two three, three chain और सिंगल crochet इस तरह से। फिर से दो बार लेना है धागे को crochet पर और बुनना है दो बार, दो बार बुना मैंने ये, ये हो गए हैं थ्री और एक साथ फिर इनको बुना, one two three, three chain और इस तरह से यहाँ पर सिंगल crochet लेते हुए बुनना है। इस तरह से ये फ्लावर बन रहा है। दो बार लेना है धागे को और दो बार ही बुनना है इस तरह से। फिर दो बार लेना है धागे को और दो बार बुनना है, वन और एक ये टू, ये हो गए थ्री और एक साथ फिर इनको बुन देना है तीनों को इस तरह से। फिर one two three, three chain और यहाँ पर फिर सिंगल crochet लेते हुए बुनना है। देखिए इस तरह से ये फ्लावर आ रहा है। ये हो गए थ्री पत्ती, एक पत्ती और डालनी है।
दो बार लेना है धागे को, दो बार ही बुनना है इस तरह से। ये हो गए हैं थ्री और एक साथ बुन देना है, थ्री चेन और यहाँ पर फिर इस तरह से बुनना है single crochet. One two, two chain. अब यहाँ पर मैं सिंगल crochet लेते हुए बुनूंगी, two chain, single crochet, two chain. देखिए इस तरह से ये फ्लावर बन रहा है। देखिए इस तरह से ये आ रहा है फ्लावर बनता हुआ। और पूरे बॉर्डर में इसी तरह से मैं फ्लावर डालूंगी। फ्लावर डालना है इसी तरह से। अब वन टू टू चेन। अब यहाँ पर मैं सिंगल crochet लेते हुए बुनूंगी इस तरह से। ये मैंने सिंगल crochet लेते हुए बुन दिया है यहाँ पर। One two two chain. अब यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी, यहाँ पर ज्वाइन करना है। देखिए इस तरह से मैंने ये ज्वाइन कर दिया है। यहाँ पर स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन मैंने कर दिया है। अब देखिए धागे को मैं कट कर देती हूँ और नीचे से ये बॉर्डर मैंने कंप्लीट कर दिया है। नीचे से बॉर्डर मैंने ये कंप्लीट कर दिया। इस तरह से आया है ये बॉर्डर। देखिए इस तरह से ये बॉर्डर बनकर आ गया है। देखिए इधर से भी इस तरह से ये बॉर्डर बन गया है। देखिए अब देखिए नीचे से बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद मैं यहाँ से इसका गला बना देती हूँ। हाई नेक बनाना है तो मैं इसको बनाती हूँ, यहाँ से बनाना है। तो देखिए मैं अब बुनती हूँ गले को। वन टू टू चेन और डबल crochet. देखिए पूरे गले में मैं पहले डबल crochet डालूंगी। डबल crochet डालना है, सिंगल डबल crochet. इस तरह से आएंगे ये सिंगल डबल crochet. देखिए देखिए इस तरह से मैंने ये सिंगल डबल क्रोशिया डाल दिए हैं पूरे गले में। अभी यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया है और गला देखिए इस तरह से आ गया है। सिंगल डबल क्रोशिया डाले हैं पूरे गले में। गला बनाना है अब, ऊपर को हाई नेक बनाना है, तो इस तरह से मैं बुनूंगी। One two three, three chain और देखिए फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया डालना है और बैक पोस्ट। फ्रंट से बुनना है डबल क्रोशिया को और बैक से। इसी तरह से मैं आगे तक बुनूंगी। Front post double crochet, back post double crochet, इसी तरह से रो को कंप्लीट करना है। बैक पोस्ट डबल क्रोशिया और ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। इस तरह से मैंने बैक पोस्ट और फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया डालते हुए रो को कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी। इस तरह से मैंने ज्वाइन कर दिया है और ये रो बनकर इस तरह से ये आ गई है। फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट ही डबल क्रोशिया डाले हैं मैंने इसमें। देखिए अब आगे की रो बनानी है। One two three, three chain और देखिए फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया डालना है। अब डालना है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। ये फ्रंट से बुना है तो मैं इसको फ्रंट से ही बुनूंगी। फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, इसको मैंने बैक से बुना है तो इसको मैं बैक से ही बुनूंगी। देखिए इसको मैंने फ्रंट से बुना है तो फ्रंट से बुनना है, इसको मैंने बैक से बुना है तो बैक से ही बुनना है। इसी तरह से बुनते हुए नेक को आगे को बढ़ाना है। फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया और बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। नेक को आगे तक मैं बुनते हुए बढ़ाऊंगी। बैक पोस्ट डबल क्रोशिया, अब इसको मैं फ्रंट से बुनूंगी, फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। इस तरह से मैंने ये रो कंप्लीट कर दी है और हाई नेक भी कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेते हुए ज्वाइन कर दूंगी इस तरह से और धागे को मैं कट कर देती हूँ।
अब ये नेक मैंने कंप्लीट कर दिया है। देखिए इस तरह से ये आया है। देखिए ये नेक मैंने कंप्लीट कर दिया है। नेक कंप्लीट के साथ ही ये पोंचो भी अब कंप्लीट हो गया है। इस तरह से आएगा ये नेक। देखिए नेक ये इस तरह से आएगा और नीचे से ये बॉर्डर भी इस तरह से आया है। देखिए बॉर्डर भी आया है और ये नेक भी कंप्लीट हो गया है। देखिए ये पोंचो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें। Thank you.